कि आप सब लोग आप लोग बहुत अच्छी होंगे आज मैं अपके सब पैरेंटिंग टिप्स के पाच ऐसे टिप्स शेयर करने वाले हूँ जो आपके और आपके बच्चे के लाइफ में यूजफुल हो सकती है तो ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए विडियो स्टार् कि आप अपनी बच्चों की किसी भी चीज के लिए अप्रिशेयट कीजिये मतलब हो चोटे हो बड़े हो किसी भी उमर के हो लेकिन फिर भी मैं अपना एक्स्पिरेंस बताती हूँ जब मैं परी कुछ भी करती जैसे वो जब फर्स टांग चली तो मैं वाव बहुत अच्छ बच्चों को पता नहीं कि क्या चीज सही है और क्या चीज गलत है इसलिए अप अगर अप्रिशेट करेंगे तो अगर यह पता चलेगा कि हां यह अगर हमने किया इसके लिए अगर हमारे बच्छरी जा अगर अच्छा काम किया तो बच्छ पन से लिए बढ़े होने तक को प undertaken 60 और क culture करेंगे अगर शेट करेंगे कि मैं यार यह एक क्र Jewish का हराई गलती कर रहा हूँ तो उन्हों को यह भी अप्रिशेट करिंगे बच्छ अगर् करते हैं कि यह चिछ शीधित खतक्रे करें एसे वह बाद आपकषिएट ने करने करें करें अगर बच्चे ने कब्छे कुछ नहीं पुछ भीक न है थीक कर लिए करिये तो ऊसको कैसे पता चलेगा कि मैं इसकाम अच्छा किया नहीं बूरा किया तो ठीक करने दो अगर वह थो दोड़ा गलत भी जा रहा है तो हमें उसको सम्झाल सकते हैं यह मुझा सकते हैं एसा नहीं ऐसा करना चीभी वह कीजी आप अगर आपका पच्छा कपी जैसे कि कुछ चीज उसने की लेकिन वह नहीं तो आप वह समझाएं कि बहुत अच्छा बनता लेकिन हाँ यह तुने इस दोबारा करेगा कि हाँ चलो यह एसे से थोड़ा सा बेडर करने की कोशिष को लेकिन और भी तो नेक्स ट्राय भी ने करेगा तो ऐसा बहुत सारे पैरेंट्स करते हैं तो ऐसा ना करें नेक्स टिप दोंगे कि आप अपने बच्चों को फ्रीडम ओव स्पीच दे, मतलब कि बहुत सारे घरों में ऐसा होता है कि उनके बच्चों को बोलने की कोई मौकाई नहीं मिला जाता है, कुछ माप आपको ऐसा लगता है कि हमने बच्चों को जनम देखके उनके लाइफ का क काम जच्चों को आपको बताएंगे तो हमारे मापक उसके ओर क्या रियक्त करेंगे इसका पता नहीं तो मनलब कुछ पैरंसे है इसा रहते है देज़िए, क्यों पॉपिर भावना है, अगर लोगने शधिके था का फूलने लोगने लोगने अनलोंसे बच्चों को जनम दे इसका हैं। उनको समझे, पास दिमाग हैं। उनको भी सही है्लोट समझ गलत की समझ महहां थीर, उनको भी इस दिख रहा हैं! उनके भावना है n? शूब समझा भी कि हमने आपके जन्दगी कोацले लिया है उनकी जिंदगे मुझेज podemos रहें शॉपिंग के लिए उनको जीकश्ता सोकता है जो बोलता सके न, तो हैं आपको वह गलत लगे आप उसको समझाये का यह सही है गलत यह आपको उसकी बात पढ़ गए है यह नहीं पढ़ गई वह आगे की बात है बड़ आपको बोलने का मोपका तो दो इसलिए उनको freedom of speech दो जिससे कि वह कुछ भी गलत भी काम अगर करके आ इसलिए बच्चों को freedom of speech देनी चाहिए हर घर में तो वो ज़रूर कीजिएगा अगर आप नहीं देते होंगे तो तीसरी चीज मैं बच्चों को space दीजे और यह जो सारी टिप्स दे रही हूं यह बच्पन से लेखे सारी उमर की बच्चों तक मतलब लागू हो सकती है तो बच्चों को अपनी space दीजे मतलब क्या करते हैं हम हम ऐसा लगता है कि एक गर में अगर पाच लोग रह रहे चार लो इसका मतलब हर कि मतलब सब चीजे सब के साथ ही होती है अपनी कुछ space होती ही कभी कभी हमें लगता है ने शांती कि हां मैं सच बोलती हूं कसम से और आपको हसे हाई कि लेकिन मुझे वाश्रूम में शांती मिलती है अब कुछ भी समझ सकते लेकिन क्यों पता है जब परी हुई ना तब से तो मेरे लिए वाश्रूम बहुत बेटर है जब राजगर में रहते मेना वाश्रूम में जाके बेट तो लग में सथ में दस मिनिट पस ऐसी बेटी रहते शांती से इस वज़े से क्योंकि दिन पर मे अपना माइंड रिलाक्स करती हूँ अपनी स्पेस कर ने कहीं तो दूंटे हर को दूंटा है तो मेरे लिए वो पर श्रूम होती है और बहुत किसी के लिए होंगी तो कमेंड करके बता है जोक हो सकता है लेकिन फिर भी यह सही बात है रियल में होती होंगी बहुत सारी अपके हजबन को उनके ओफिस का होगे जो भी चीज का है आपके बच्चे अगर स्कूल कॉलेज में जा रहे होंगी तो उनको उनका जो भी टेंशन होगा जो भी दिमाग में वो चल रहा होगा तो ऐसा थोटी कि अधर गहर में कि आप सब एक साथी बैठे इसका मदब यह बढ़ा है कि उनके दिमाग में कुछ भी नहीं चल रहा हुगा तो और किसी को लगजा कि में थोड़ा टाइम ग्यालरी में शांति से बेठू हो तो अपने आप से कुछ बाते करूं तो चाहिए होगा हर किसी को चाहिए होता है हर किसी को और वो देना चाहिए मैं तो पता रहेगा कि परेटेंट हाउस में बैठी है और अगर वह बहुत बाहर पर बैठी है तो यह पता चलेगा कि उसको अच्छा लग रहा है कुछ तो अपनी स्पेस इंज्वाइए करी या फिर उसको अगर कुछ दूख है इसलिए वह बहार पर जाके बैठी हो तो उसको हम हम जानने की कुशिक करेंगे तो इसलिए कोई और कोई घर में एक जगह तो इसा बहार तो पदो सकते इसलिए आप करके अब लेगा DAY और बाहर में जो सब्सक्राइए कि एम भाता सब्सक्राना अपना शिर्फ अपना तो इसलिए freedom of space होना चाहिए हरतीजी को जो अपने आप से कभी बात कर पाए अपने लिए थोड़ा सा टाइम दे पाए इस वज़े से तो वो आप अपने बच्चों को दे दिया भी किजिए और इंजोर भी किया किजिए और करने दिया किजिए अगर अच्छा नहीं लगा तो आप उनको समझाए कि ऐससा नी, अइसा अगर होता तो बेटर होता या अगर आपको उनका point of view समझने आया या आपको नहीं मतलब हो आपको आप क्यो गलत रहा है ता अब उनको समझाए कि वह point आपका गलत क्यो है लेकिन एटलिस उनको बोल ले का मौका दीजिए और उनका जो पॉइंट वो समझने की कोशिश कीजिए उनको बोले कि हाँ अगर तु बोल रहे ये सही है न तो ये मुझे बता क्यों ये ऐसा सही है और अगर फिर पे आपको वो नहीं समझ में आ रहे हैं आप बोल लो क्यों वो गलत है तो फिर आप दफिर समझाएं कि ऐसा क्यों गलत है अगर आप उनका पॉइंट उसमाजने की कोशिश ही ने करेंगे न तो बच्चे ले आकर आपको कभी कुछ बताएंगे ने इसलिए बहुत सारे बच्चे अपने फ्रेंड लोगों से हरेंटी शेयर करते अगर लोगों सानी करते अपने घर से घर पे ने बतातो है वो इसलिचल को मलब वो उनको पता चलता दिर करएंगे करिंट गहर वालोकी पंटता ही ने इन जोशक कर देंगे cantine si Mor करने करते हैं कि अगर मेरा निकाला तो तू ही गलत है तो इस वज़े से ऐसा ना करके बच्चों को बोलने की बच्चों का जो पॉइंट है वो समझने की कोशिश कीजिए नेक्स पॉइंट है आपके बच्चों के उपर भरोसा रखे कुछ माबाव ऐसे होते कि मुझे इसने बताया है कि तू किसी लड़के के साथ घूम रहे थी इस वज़े से भरोसा कर लेते हैं आपने अपने आखों से ने देखा और अगर देखा भी है ना तो वह सच में उसका फ्रेंड देख्या है वह नहीं पता लेकिन फिर भी तू उसके साथ घूम रहे थी मादब तू गल लड़कों के साथ बैठा था तो गलत है तो दूसरों के बातों के उपर भरोसा करने से अच्या अपने बच्चों पर भरोसा कीजिए यह याद कीजिए कि आपने आपके बच्चों को क्या संस्कार दिये है यहां पर संस्कार की बात आती है अगर आपने आपके बच्चों क अच्छी संस्कार अच्छी सीख दी होगी ना तो आपके बच्चे में सिखलत काम करेंगे नहीं तो इस चीज का जहां डखिए कई माबब ना मुझे बता है इसमें कि तू ना वहां पर बैठा था तू उन लड़कों के साथ घूम रहा था और घर प्या के उसको गाले देंग अगर वह बैठा भी मान कि आपने खुद ने भी देखा वह लड़कों के साथ बैठा है कि पूछों हमेरे तू आप पर देखा तो क्या कर रहा था अगर आपका बच्चा बोलते हैं नहीं मैं उनसे बात कर रहा था या मेरी तो भरोसा कीजिए ना क्यों ऐसे बोलते हैं कि अगर आप अपने बच्चों क्यों आप अपके बच्चे के लिए ने तो कि घे बात रहा था ना मैं ये बात अपके सथी इसलिए कर तो ना के बच्चे की बहाववन हो इसा होता है बच्चों को前 में बहुत दर्द होता है बटो के बहुत बुरा लगता है इसली concerned इन नहीं आपकी एक बाद हो बत्च और देख भ करूँ एक बठे की मन और यह वे psychology अगर आपके बच्चे को घल कर रहा तो कि ऐहीं पल तो यह प्यूफ है इस सच में घलत उसने सच में वहापे गलती कुछ कर रहा था और आपने उसके उपर भरोशा रखा ना तो उसके मन में कहीं ना कि गिल्ट आएगा कि आरे हां ममी ने तुरंद मेरी बात पर भरोशा कर दिया ममी पापा ने लेकिन मैंने उनको जूड बोला ना तो उनकी मन उसके मन में खुद तो ऐसा ना करके उनके ऊपर फरोशा करने के कोशिश कीजिए जिससे कि बच्चे हर एक बात आपके साथ शेयर करें बच्चों को घर में घर जैसा फिल होना की जेल जैसा इन चीजों पर धान रखें तो आज होगों को मेरे आज के पाचिटिप्स पसंद आई होंगी अगर प प्रेंग बाता हकुट में तो आई हो कि ऍग्रोश आई होगी जो चाने की जाघस हो चाने करें बाता होंगी